आईए बात कर लेते हैं next scholar से जी नमस्कार स्वागत है आपका पहले तो आप अपना नाम बताइए कहां से बात कर रही हैं हम चंडीगर से बोजे हैं मेरा नाम मीरा है जी बताईए सवाल कीजे आपको सुन रहे हैं हकीम सहा अजी, मैं, मेरे न भाई है ना उनको फिर मेन बड़ी मदलब ऐसे जटकर आते हैं, उनको वा अगरा होजाते हैं, जो कई दुआयां कर वाली है, सिटी स्कीन गजा रहा है, मतलब सब कुछ कर वाली है, उनको अराम भी दिवरे है, तो दिन ठीक रहते हैं, फिर बैसे ही होजा अजय हैं, तुर्ण लिने हो ङए हुगें उनको इस पराहि उत्रे हो ज़िए, उमर कितनी है भाई किए आपको पही कि एज कितनी है? उनकी एज है 98. ठीक है, लिए फिकर मत करिया आपके भाई आसाशनी से ठीक हो जाएंगे, यह कई कॉल इस तरह के आए मेरे पास जब से अगर आप बहुत पहले से देख रहे हैं टीवी तो मेरी एकसरसाइज देखी आपने आप कॉल पर हैं क्या अगर नहीं देखी तो मैं दोबार एकसरसाइज करके बताता हूं और यह exercise बहुत कńskिमती है और यही हो तो किस्की को चक्कर आते हैं तो कोई आंखों का test कराता है कोई कि माख का test कराता है लेकिन ये एक रोग बहुत जादा फ्यला है जिसे cervical कहते हैं cervical हमारे garden के यहां की हड़ी में एक रग दबने से होता है जिसमें चक्कर भी आती हैं, सरदर्ध भी होता है, मौढढ़े के में दर्ध भी आ जाता है, पूरे हाथ में भी दर्ध आ जाता है, इसका एक बहुत अच्छा आलाज है, आप 10 दिन करके देख लेए, दीकि ये, ये मौढढ़े से मिलाना आपको, नहीं भी मिले, मेरा तो मिल जाता है आपका नहीं मिलेगा तो कोई बात नहीं आपका जितना हो ऐसे करते रहें दिन भर करते रहें और जितना भी आपको वक्त मिलें ऐसा करना है और एक ही एक्सरसाइज यह ठोड़ी यहां से पकड़ें ऐसे मोड़ें ऐसे एक करते रहें जितना आपके बसकी हो कर यह औ और ऐसे देखे ये आप हैं और ये बैड है बैड के पैरों के तरफ जहां पैर जाते हैं उधर लेटना है ऐसे ये गर्दन ऐसे लटका लेनी है ऐसे और पूरा शरीर ऐसा रहे सीधा बिलकुल ऐसे लेटा रहे ये पांच-पांच मिनट लेटेंगे बहुत मज़ा आएगा औ और रोग वहीं से ठीक होना शुरू हो जाएगा अगर ये आप करते हैं आपके भाई तो आठ या दस में दिन बिलकुल अच्छे हो जाएंगे ऐसा मैं उम्मीद करता हूं और ऐसे जो ऐसे लेटते हैं ना बैट से लगा के सर ऐसे ना लेटे और थोड़ा एतियात करें ऐस इसे लेटते हैं टीवी देखते हैं तक्या लगा के ऐसे बिलकुल नहीं बहुत अतियात वाली जिन्द़ी गुजारत दस दिन तक दस दिन में आपको विश्वास और फाइदा दोनों होगा और महीनों करें और कोई दवा की भी जरूरत नहीं है वैसे और इसमें नर्व की टाकत की दवाएं बहुत फाइदा करती है जी नेक्स्ट कॉलर है राम स्वरूब जोदपूर से हमारे साथ स्वागत है आपका जी मेडम नमस्कार नमस्कार जी अदाब जी मेरे बेटा है दस साल का उनके आखो में एलिजी है ठीक है तो डाक्तरों को बिखाया था दो तीन साल हो गया वो निकूइड है आखो में डालने के देदेते हैं उर बोज़ रहे हैं कि 13-17 साल का होगा तब तक ये इनर्जी एसरी रहेजिए उनके बाद में ठीक होगी अब क्या पता ठीक होगी नहीं होगी आँकों में ऐसा लाल लाल है बलेखवाला है ना उनके बगल बगल में ऐसा वाइट वाइट शाह है वो रहता है आँक में और खुझली भी आती है आखों के अंदर वो बिन में दस पंरावार दर लेता है एसा लाल-लाल रहती है ठीक, वैसे तो उसकी रिपोर्ट हम से शेयर करें तो बहुत अच्छा है, लेकिन आपने काल किया है, तो बहुत अच्छा, मुंडी बूटी नाम से एक दवा आती है, मुंडी बूटी, ये गॉल-गॉल होती है, बॉल्स दबाने से दबती है, छोटी बड़ी होती है, तो चन पानी में भिगो दें, कुछ देर और एक गलास पानी में उबाल है इसे, और उबाल उबाल के इसे आधा कर ले पानी को, पिर चान के रोदाना एक बार इस बच्चे को पिला दिया करें, मुझे उम्मीद है कि उनको फाइदा मुमकिन है, नेक्स्ट कॉलर है, सुभा ज़् मुझे मिदे अपनी प्रेग्निया के बारे में पुछना है, ठीक है सवाल कीजिए मैं इंजने में पाहनी प्लेगनाशी थी वह मुझे नॉर्मल आचा मदब हो गई थी इसक्रत नहीं आई पिर जब मैं नेक्स चांप जेना जाहा तो इसमें मेरे पेट में इंफेक्टन हो गया था था चोती आच में दढाल क्यांब जाहा है और पर्स पीट में उसमें ठर्स हो गया था और उसके करना मेरे ट्यूब लॉकर सो गई खीक Wow एूर अभी मिवान तो एक ट्यूब नर्ट काल कुकी है मेरे ट्यूब है तो क्या को ऐससे जान्स है कि भी मतलब एक टूक के खाना मतलब वह भी ब्लॉक हो कोई अपाइड हो रेडियू की जिसके खाना हो यह ओपन हो जाए और मैं प्रिट कर चुक हो ठीक है आप अपनी लेडी डॉक्टर के मश्वरे में भी रही है और कोई लाज वो कहते हैं तो उसे भी ले सकते है और एक लाज मैं आपको बताता हूँ देखिए जैतुन का सिर्का आता है जैतुन का सिर्का एक लीटर लीजे उसमें आधा लीटर लेसन का जूस मिलाईए आधा लीटर लीबू का जूस और आधा लीटर लेसन का अदरक का लीमू का जूस आदादा लीटर मिलाई है एक लीटर जैतुन के सिरके में और ये रात को आपको तीन चमच पीना है रोजाना और गरम पानी पीना है इसके बाद और ये आप रोजाना जारी रखिए मुझे अमीद है कि आपकी ब्लॉक नर्व खुल सकती है तो चलिए सुबा जी परेशान बिलकुल नहीं होना है एक बार प्रियास करके देखिएगा जो प्चार यहां पे हकीम साहब ने आपको बताए हैं ये करके देखिए देरे देरे करके आपको रिलीफ जरूर मिलेगा और आपकी परेशानी जरूर दूर हो जाएगी दर्श क तो देखे हकीम अजमल खान अवार्ट से सम्मानित सबसे कामियाब हकीम और अपने कीमती समय में से आप सभी के सामने यहां पे आए हैं हकीम सुलिमान खान साहब जी जो चाहते हैं कि आप लोग जुड़े क्योंकि उन्होंने खुद देखा है कि लोग कितनी तकलीफ में रहते हैं कितने दर्द में रहते हैं क्योंकि वो जब दवाईयों पे निर्भर हो जाते हैं तो फिर उनके जीवन में और कुछ नहीं बचता है दर्द के सिवा लेकिन जब आप लोग युनानी पदिती से जुड़ते हैं, आयरवेज से जुड़ते हैं, इस कारेक्रम से जुड़ते हैं और एक-एक उपचार्थ वैसे ही आप अपनाते हैं जैसे कि अभी आपको हकीम सहाथ बता रहे थे तो आपकी जो बिमारी है वो जड़ से खत्म होनी है, लेकिन जुड़ना होगा उसके लिए आपको इस कारेक्रम से तो फोन उठाइए, इसे के साथ कुछ और कॉलर जुड़ गए हैं, उनसे बात कर लेते हैं जी नमस्कार, स्पागत है आपका त्राम करो हलो जी, रंचना जी, सवाल कीजिए हाँ, मैडम, मेरा बेटा 16 साल का है ठीक है उसके पूरे बॉड़ी में दर्द रहता है अभी, मतलब हो गया 15 दिन से उसके बॉड़ी में दर्द होता है जैसे कि सोड़ा गर्दन में होता है, छाटी के बीच में होता है जाटी कर दोर दोनों हाइं होता है, कमर में भी होता है अजिर शादी शिदा है? शादी शुदा बच्चा है? हाँ, शादी शुदा है ठीक है जदें कि कम उमर बच्चा है, अभी शुरुवा थे और आगे जाके बढ़ सकता है इंद दर्द तो इसको एक बड़ी अच्छी रो मैटेरियल आता है वो मिल जाए असली तो लेना ये गॉंद सिया कहते हैं काला गॉंद काला गॉंद नाम से एक गॉंद आता है जिसे बहुत तरह के गॉंद आते हैं ना हिंग भी गॉंद है तो बदाम का भी गॉंद आता है तो कीकर का भी आता है तो ये तो सब जानते है लेकिन काला गौन बहुत कम लोग जानते है और नकली न लेना ये कड़वा होता है जायके में बहुत कड़वा होता है ब्राउन कलर का होता है लेकिन इसे काला गौन कहते हैं या गौन सिया कहते हैं हम अपनी जबान में ये खाली 100 ग्राम खरीद लें और आदा आदा ग्राम सुब़ शाम खिलाएं आप देखेंगे कि खतम होने से पहले आपका बच्चे को फाइदा होना मुम्किन है प्रेम हमारे साथ जुड़े हैं स्वागत है आपका चले लगता है आपसे संपर्क हमारा तूट गया है एक बाद फिर से आप संपर्क साथने का प्रियास कीजेगा अगर आपका कॉल लग जाता है तो बिलकुल आपकी यहां पे हकीम साहब से बात होगी दर्श को देखे एक बात का आपको सभी को धियान रखना है अगर आप कोई भी ट्रीटमेंट कर रही है तो उस ट्रीटमेंट को आपको रोकना नहीं है लेकिन जो आपको देशी नुस्के बताया जाते हैं वो भी आपको करने है क्योंकि जब आप देशी नुस्के अपनाएंगे और कुछी दिनों में जब आप बहतर महसूस करेंगे तो आप धीरे धीरे करके अपनी दवाईयों का सेवन कम कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं लेकिन कोई भी चीज एकदम से नहीं छोड़नी है जो परहेज आप लोगों को यहाँ पर बताया जा रहे हैं वो जरूर कीजिए तब ही आपको लाभ मिलेगा इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर से बात कर लेते हैं जी नमस्कार स्वागत है आपका हलो हलो नाम बताईये कहां से बात कर रहे हैं जी जी आदाव बताईये क्या सवाल है आप अजी नमस्कार जी जी आदाव दोकर साब मुझे तीन सार पहले पियरा लाइज हुआ था और अब मेरे को मतला मैं चेल नहीं पारू वोकर से चलते हूँ कि अच्छा पैर मंगोरी सूजन की आजाते हैं जहां पंजा होता है ना पारे को उंगलियां और मैं चलने मेरे सब्सक्रा गुत्म में भी जर्द रहता है ठीक है एज बताएं अपनी में लिए सब्सक्रान है ठीक है अच्छा दिखिए एक नस्खा बना लीजे अलसी अलसी आप जानते ही होंगे 100 ग्राम अलसी लीजे और 100 ग्राम आपको लेना चोटी हड़ 100 ग्राम अलसी 100 ग्राम चोटी हड़ और 100 ग्राम धनिया फिर बोलता हूं 100 ग्राम अलसी 100 ग्राम चोटी हड सो गिराम धनिया और सो गिराम गॉन सिया यानि काला गॉन ये मुश्किल से मिलेगा और असली लेना ये नकली बहुत मिलता है तो ये आप चारों छीजों को पाॉडर बना लें और एक गिराम सुबा नाचते के बाद पानी से लें और गरम पानी हो तो बहुत अच्छा है और एक गिराम शाम को रात खाने के बाद अगर आप ये लेते हैं तो आपकी ये दोनों समझ से आए ठीक होना मुम्किन है जी अगले कॉलर से बात कर लेते हैं हकीम साब हमारे साथ सुधीर है असाम से स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार पताईए मेरा समस्य ऐसा है कि मेरा एक्रेंट जो है से एक दो बार हुआ है तो माथा में ज्यादा चोट लग गया है तो दवा खाने से पेन अगरत उतना होता नहीं है लेकिन बात इसा है कि मेरा सोचने का फ्रक का PCT फिर यादास का जो है यह सब मुझे प्रोब्लम होते रहती है तो इससे हम ज़्यादा डिस्टर महसुद करते हैं कोई सोचना है कोई याद करना कोई बात आपको डायबिटी तो नहीं है जो आई है ठीक है अच्छे दिखिए जो चीज दिमाग से खून अच्छी तरह बहाती है वो चीज़ खानी है आपको उसमें एक चीज़ है अखरोट अखरोट दो अखरोट रोजाना तोड़ें अपने हाथ से छिले छिलाएं नवत लिए और दस किश्मिश कमसकम रोजाना चबा के खाया करें और इसके मतालिक दवा भी आती है वो भी ले सकते हैं ये घरेल उसका ट्राय करें माजून अखरोट प्राश ये दिमाग के और सेहत के का टॉनिक है ये आप इसे ले सकते हैं मुझे अमीद है कि आपको फाइदा मुमकिन है नेक्स्ट कॉलर है पुष्पा ज्वालंधर से हमारे साथ स्वागत है पुष्पा आपका जी सवाल कीजिए अलो जी बताईए पुष्पा जी आदा जी बोलिया आपको वाज मिल पा रही है पुष्पा आपको अमारी वाज मिल पा रही है आप अपना सवाल कर लीजिए पुष्पा जी इस तरह है इकदब मुमाराई इस पतर साथ 77 जी सवाल कीजिए परिशानी क्या है आपको थायर है, बी पी है, और शरीर में दर्व होती है, सवाज बहुत है गैस, बहुत अगी ठीक है ब्लिट प्रिशर के लिए लेसन का इस्तमाल करें, जीरे का इस्तमाल ज़्यादा करें अद्रक या सॉट का इस्तमाल करें यह इन तीनों की एक पेस सा बना लें एक चटनी सी और वो अपनी रोटी पर लगा कर रोजाना एक दो रोटी पर जित्ता भी खाना खाते हैं वो खाया करें इससे चर्बी कम होती है ब्लड प्रेशर का यह इलाज है और क्या सवाल था इनका इनके पैरों में दर्द रहता है के लिए धनिया 300 ग्राम आवला 100 ग्राम और मेथी 100 ग्राम और गौन मौरिंगा 100 ग्राम इन सब को मिला लें और पाउडर बना लें एक चम्मश सुबा एक चम्मश शाम इस्तमाल करें यह अच्छे नताइज देती है अच्छे नतीज़े देती दवा थायराइट इससे